गिरफ्तार हुए KRK, ट्वीट कर बताया जान को है खतरा। Actor filmmaker Kamaal Rashid Khan Mumbai airport पर गिरफ्तार हो गए हैं। उन पर 2016 में एक केस दर्ज हुआ था, जिसके तहत वो देश छोड़कर नहीं जा सकते हैं। बताया जा रहा है कि वो नया साल मनाने दुबई जा रहे थे। इससे पहले ही पुलिस ने उन्हें एयरपोर्ट पर गिरफ्तार कर लिया। इस बात की जानकारी खुद कमाल ने ट्वीट कर दी। साथ ही लिखा कि अगर उन्हें कुछ हो गया तो इसका जिम्मेदार कौन होगा। अपने कंट्रोवर्शियल ट्वीट के लिए फेमस कमाल ने हाल ही में ट्वीट कर अपने पुराने केस और गिरफ्तारी का जिक्र किया। ट्वीट में कमाल ने पूरी डिटेल्स भी बताई। कमाल ने लिखा कि मैं एक साल से मुंबई में हूँ। मैं लगातार कोर्ट की दी सारी डेट्स टाइम पर अटेंड कर रहा हूँ। आज मैं नए साल के सेलिब्रेशन के लिए दुबई जा रहा था, लेकिन Mumbai Police ने मुझे एयरपोर्ट से ही गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मैं 2016 में दर्ज केस में वांटेड हूँ। इसी के साथ कमाल ने अपने ट्वीट में सलमान खान का भी जिक्र किया और लिखा कि सलमान खान कहता है कि उसकी टाइगर 3 फिल्म मेरी वजह से फ्लॉप हुई है। अगर मैं किसी भी सूरत में पुलिस स्टेशन या जेल के अंदर मर जाता हूं तो आप सबको पता होना चाहिए कि ये एक कत्ल है और आप सबको पता है कि कौन जिम्मेदार है। इसी के साथ कमाल ने अपने ट्वीट में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह और न्यूज चैनल्स को भी टैग किया। कमाल अक्सर ही सेलेब्स को लेकर कंट्रोवर्शियल ट्वीट्स करते रहते हैं। कमाल पर सेलेब्स को बिना वजह बदनाम किए जाने वाले ट्वीट्स करने का इल्जाम है। इस मामले में वो कई बार जेल भी जा चुके हैं। कमाल इससे पहले 2022 में भी दो बार अरेस्ट किए जा चुके हैं। सबसे पहले उन्हें इरफान खान, ऋषि कपूर को लेकर कंट्रोवर्शियल ट्वीट के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया था। 2016 में कमाल के खिलाफ विक्रम भट्ट ने भी केस फाइल किया था। पिछले साल सितंबर में कमाल पर उनकी फिटनेस ट्रेनर ने भी सेक्सुअली असॉल्ट करने का इल्जाम लगाया था। इसके बाद कमाल को गिरफ्तार कर लिया गया था। तो इस विषय में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल इस रिपोर्ट में केवल इतना ही। ऐसी तमाम और बॉलीवुड से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Reporter Ji.